हेलो नोशका दोस्तों, आज अब बात कड़े वाले हैं पांच ऐसी डॉक्यूमेंटरी फिल्म को बारे में जिन्होंने दुनिया का नजरिया बदल दिया, देखने का नजरिया बदल दिया मुवीज को, तो आप ज़रू देखेगा, नमबर वण पे है ब्लाक फिल्म, 2013 में र करका के चुर्णी को दिखाया जाता है, जो क्याप्टिविटी से अपने नैश्रल हैबिटाट में जाने के कोशिश करता है, नमबर चू पे है दा आक्ट ऑफ किलिंग, 2012 में रिलीज हुई थी यह मुवी, यह फिल्म इंडोनेशिया पॉलेटिकिल किलिंग्स के बारे में ह जो 1965 में हुए थे, फिल्म के थू हम देखेंगे किस तरह से लोग मिसाकरे के रिस्पॉंसिबल थे और उनके किस तरह की गिल्ट फ्री एक्जिस्टेंस है, डॉक्यमेंटरी में रहने वाले लोगों को पॉइंट ऑफ व्यू से दिखाया गया है कि उन्हें किस तरह से उनके एक्शन्स का जिस्टिफिकेशन होता है, नमबर त्री पे है सिटिजन फोर, 2014 में रिमूबी रिलीज हुई थी, डॉक्यमेंटरी एडवर्ड स्नोडेन के पारे में है, जो एक अमेरिकन विसल बॉलर है और कप्यूटर प्रोफेशनल भी है, फिल्म है स्नोडेन के कुछ एक प्रोटर को बदाने के लिए इंपॉर्डेन्ट है, नमबर फोर पे है, आमी, 2015 में रिलीज हुई थी, यह फिल्म ब्रिटिश शिंगर आमी, वाइन हाउस के लाइफ के बारे, फिल्म में उनके म्यूजिक कैरियर एडिक्शन बसन लाइफ और उनकी डेथ के बारे में तिख देखने को मिलता है, नमबर फाइब पे है, जीरो ड्रीमस अब सुशी, 2011 में रिलेज हुई थी, यह डॉक्यमेंटरी फिल्म है, एक सुशी शेफ, जीरो उनके बारे में जो कि टोक्यो में एक स्मॉल सुशी रेस्टरेंट चलाते हैं, फिल्म में उनके देखने को मिलता है क किस तरह से जीरो अपनी स्किल्स को परफेक्ट करने के लिए कितने सालों तक लगे रहे और किस तरह से उन्होंने अपने अपने तरह के परफेक्ट सुशी बनाने का तरीका डिवलफ किया है, जोक्यमेंटरी में हम देखेंगे कि किस तरह का परफेक्शन के लिए कितनी मेह करनी पड़ती है तो यह दी पांच जोक्यमेंटरी मुवीज जो हमें अलग-अलग सबस्टेक्स और रियल लाइफ स्टूरीज के बारे में सिखाते हैं इन मुवीज को देखकर हमें इन मुवीज को देखने का नजरिया बदलना आ गया तब तक के लिए वीडियो को सब्स्रा तक कर दो हमें झारे में जर थाते हैं ठटने का वर्या तक को केर देखकर हाओर।